हेलो एबरिवन जैसा कि आप थमिनेल देखी चुके हैं कि आज की क्लास में हम लोग क्या कवर करने वाले हैं तो हम लोग आज की क्लास में हम साथ क्लास में हैं जो 10 years questioner bank के home science का बिल्कुल complete कर लेंगे तो आपको सारे क्लास में जूर ने कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बिलाइगर को प्रेस कर लेना है ताकि जितने क्लास हो की सबकार नोटिफिसन आपको टाइम पर मिल दाएगा और डिस्क्रिप्सिन में टेले ग्राम कर लिंक जरूरी है क्योंकि हम लोग 3-4 लास में 10 years के प्रिवेस क्वेस्टन बैंक को कवर कर लेंगे तो आपको सारे क्लास को देखना जरूरी है और देख भी चुगे तो आपको रिवाइस भी कर लेना है क्यूंकि आपको बोड़ एक्जामें पूछाएका आपको यहीं से पूछ प्राकिर्तिक तंतु है जिहां इन में से कौन से यहां पर प्राकिर्तिक तंतु है यहां पर एक्षों दिया हुए सूथ और शील के घेते हैं अपको सा भी अ आपको मैंने कर लिए हैं यहां पर कि बोला जा रहा है इसलिए अपर रखे अप्सक्राइब दी हो जाएगा तो आप देखलेंगे नेक्स कुछेस्टन फोर और आप फोर का राइटन सब आप यह क्या बोला जा रहा है बारा से अठारे वर्स की आयू को कहते हैं यहां पर अवस्था कहते हैं तब क्वेस्टन फाइब को देख लिए क्या बोला जाए और फिर आइटन क्या भूला जा रहा है क्या ड्याइटन से परवाहित नहीं नहीं होता है तो सुभकिल को जाएगा आवासell गषण में ऐसे और आपको ऊच्छी वा बताए ये कौन्स नंबर का ःट का क्या है यह नहीं घर्ट अब धेखलेंगे क्या बोला जाए कुछन नाइं में उन्य वस्तिरों को नस्ट कर देते हैं यहाँ यहाँ पर नाइन सब्सक्राइब करेक्ट हो जागा जो कीड़े होते हैं यह उनिवस्तर को नस्टे कर देते हैं तो आपको यहाद रखने हैं यहां पर आवला होता है क्या होता है इसलिए बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा तो आप देखलेंगे अपको और इसलिए ग्यानात्मक विकास से तात पर यहां पर दूसी भोजन से कौनसी बिमारी होती है जिहां कौनसी बिमारी परसदू से होती है तो 13 में option number A बिल्कुल correct हो जाएगा ने पी लिया चले तब question 14 को देखे लिए क्या बोला जाएगा 14 में फिर item से बता है कौनसी option correct होगा लिकर्टस किस विटामिन के अभाव में होता है तो कौन सी विटामिन के अभाव से होता है यहां पी रिटन से बताने है तो 14 का option number D बिल्कुल correct हो जागा विटामिन D की कमी से होता है चले तो आप देखलेंगे नेक्स्ट क्वेस्टन क्वेस्टन नमर 15 और फिटाइटन से बता है क्या बोला जारा है देखिए रट फटाफट रेटन से बताईए जनमे के समय कौन सा ठीका लगा जाता है यहां पर आप्शन में बिल्कुल क्रेक्ट हो जागा जिए बीस जी का लगाए जाता है जिए नेक्स्ट क्वेस्टन में 16 फिर अटन सा बदे 16 में कौन से अवस्टन क्रेक्ट होगा गर वहस्ता में किसी तरह मिवास्टता में बढ़ जाती है तो 16 रटन से आप्शन में बन डी बिल्कुल क्रेक्ट हो जाएगा जिया इन मैंसे सभी यहां पर राइट अंसर हो जाएगा जैए अप्षिछ ने नेक्स्ट क्वेस्टन सब्सक्राइब कौन सोफ्टर करेक्ट होगा इस तरी के पर्थम दुख्द सराओं को क्या कहते हैं तो आपस्टन नमर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा ने कोलेस्टरम कहते ह है नमर भी राइट हो जाएगा तो आप देखलेंगे नेक्स्ट क्वेस्टन में 18 और आप लोग इसी तरह कमेंट बोस्ट में लास्ट तक आंसर बता देजलेगा क्योंकि आपको बहुत सारे क्वेस्टन में पूछी जाते हैं आप सब को पता ही है क्योंकि आप सबने डिव क्योंसर क्रिक्ट होगा वह भोगता अपनी शिकंदर्ज करा सकते हैं तो 20 ओस्टा निवानद संगरें के पास करा सकते हैं तो आप देखलेंगे नेक्स्ट क्वेस्टन में 21, फिर राइटन से बता है, 21 में कौन सो उप्षन करेक्ट होगा, एक उभोकता परभावपुर्ण खरीदारी है तू, सहता प्राप्त कर सकता है, कहां से प्राप्त कर सकता है, सहता, तो 21 में राइटन से उप्षन नमर, D बिल के दात बोलते हैं, तो उसके संख्या कितनी होती है, तो यहां पर राइटन से उप्षन नमर, D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नि, 20 होती है, चले तो आप देखलेंगे नेक्स्ट क्वेस्टन में 23, और राइटन से बता ही, 23 में कौन सा उप्षन करेक्ट होगा, राइटन संकितिक भाषा का परियोग होता है, तो किसके लिए संकितिक भाषा का परियोग होता है, तो 24 में राइटन से उप्षन में,ertि बी हो जाएगा घूंगे तथा बहरे बच्यों के प्रियोग होता है, चले तो आप देखलेंगे देखलेंगे नेक्स्ट क्वेशन को पॉष्टिक तत्वो से समरिद्द बनाने की वीधी है तो आप सबको पता हिए जिहां नी मिश्रन खमीरी करन और यह अंकूरी करन यह सारी क्या है यह भोजन को सम्रीद दबनाने की वीधी है यहां तो आप देखलेंगे क्वेश्चन में 28 क्या बोला जाए 28 में और फिर आइटन से कमेंट बॉक्स में बता है यह कौन सा ओप्षन करेक्ट होगा मासिन वेतन परिवार की किस आये के अंतर कर आता है यहां पर बिल्कूल करेक्ट हो जाएगा मौदिक आये के अंतर कर लिया अब हम लोग इसी तरह फटर कंडिव करेंगे नियुक्त को अपको आपको 10 यह का प्रिवेस क्वेस्टर बैंक कवर कराने वालों तो आपको सारे को देखना जरूड़ी है तो चलते हैं अवान्वश्ट नेक्स्ट मोडलशेट की और एनी ओन्फल सेट फोर की और जिहां तो मोडलशेट ऍसकीनी पर आचुका है क्या बोला जा रहा है एक दूद्ध पिलाने वाली माता को पहले 6 महीने परती दिन के आहर में कितना अतरिक्ट प्रोटीन देना चाहिए जीहां कितना अतरिक्ट प्रोटीन देना चाहिए यहां पर आपको राइट अंसर बताने है विध्धि एवंग विकास को परमानित करने वाला कारक है तो विध्धि और विकास को परमानित करता है तो टू में राइटन से ओप्षन में डी बिल्कुल करेक्ट हो जागा इन मैंसे सभी चले तब देखलेंगे next question question number 3 और आप लोग राइटर से बताईए 3 में कौनसा option correct होगा जी हाँ question 3 भी इसकी पर आच चुका है क्या बोला जा रहा है धोकला किस वीदी से बनाया जाता है जी हाँ वीदी से बनाया जाता है तो आप सबने सुना ही होगा जो नाइलोन है वो क्या है इन्हीं रस्तिया बनाने के काम आता है जो की काफी मजबूत होता है तो आप सब को पता हिए जो हाई जाया है यह वायो के द्वारा नहीं फलता है इसलिए option नमर B बिल्कुल correct हो जाएगा चले तो आप question number 6 देख लिए क्या बोला जाएगा 6 में फिर राइटरंसर बता है यह कौन सा option correct होगा बच्च्यों में और समर्थता हो सकती है यह कब से हो सकती है तो आप सब को पता ही है कि इन्हीं जन्मे के पहले से भी हो सकती है बाद से भी हो सकती है और जन्मे के समय से हो सकती है इसलिए आपका option number D बिल्कुल correct हो जागा है इन मैंसे सभी चले तो आप देखलेंगे next question बिल्कुल correct हो जागा जिखनी रेश्मी वस्त्रेक्ट हो जागा जिखनी रेश्मी वस्त्रेक्ट के लिए की जाती है तो आप देखलेंगे next question बिल्कुल correct हो जागा इन मैंसे सभी किसोर अवस्ता में मासिक धर्म संकेत नहीं है किसका संकेत नहीं है मासिक धर्म यहां पर 10 में रेश्मी बिल्कुल correct हो जाएगा जिखनी शादी करने का यह क्या है संकेत बिल्कुल भी नहीं है प्रबंदन का वह चैनल जिसके अंत्रगत के जाने वाले कारियों की सूची तैयार किया जाता है कि हमें क्या करना चाहिए तो क्या है वह वह यहां पर 11 में रेटन संकेत बिल्कुल correct हो जाएगा जिखनी क्या है यह नियोजन है क्या बोला जा रहा है विटामिन जो बच्चू को डिकेटर्स रोग से बचाती है वह कौन सी भी विटामिन है यहां पर राइटन संकेत बिल्कुल correct हो जाएगा ने विटामिन दी जो ए है यह रतोंदी नामक बीमारी के लिए यूज किया आता है जो विटामिन बी है यह ब पूछा जाता है इवह कौन से बिटामिन गुल जाते है तो थर्टीन में का सर्वत्त्तम सर्वत है जिया है यहाँ पर सर्वत्त बोला गया है सब्सक्राइब करेक्ट होगा मिलावट रोकने में किसकी साहता अब एक चित है जिहां तो किसकी साहता तो फिस्टीन में विकास के अंतरगत नहीं आता कउन कपड़े की धुलाई की अंतरगत नहीं आता है जिहां तो फिस्ट कपड़ की धुलाई की अंतरगत नहीं आता है निम्न में कोंवेश का सबसे अच्छा साधन है तो कौन से निवेस का सबसे अच्छा साधन है तो option नमर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा ने रास्ट्रिय बचत पत्र है चलो तो अब देखलेंगे next question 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 19 क्या बोला जाला है 19 में very good और आंतरिक सज्जा अभी वेक्ति है जिहां किसकी अभी वेक्ति है आंतरिक सज्जा यहां पर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा ने इन में से सभी की चलो तो आप देखलेंगे next question question 20 क्या बोला जाला है 20 में फिर आइटर्स पता यह कौन सो option 20 में करेक्ट होगा निम्ने मैं सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करेक्ट होगा जाएगा Greg कितने परकार का होता है तौछ प्राथ्मिक रंग नहीं है। जो हारा रंग है ये प्राथ्मिक रंग नहीं है। तब देखलेंगे next question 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 24 क्या बोला जाए 24 में right answer बते हैं वस्त्रों के चुनाओं को परभावित करने वाला कारक है जिहां कौन सा कारक है जो वस्त्रों के चुनाओं को परभावित करता है यहां पर option बिल्कुल करेक्ट हो जाए दिखाने करिमियों के साथ घुमती है तो option बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चावल को अच्छा नहीं खाना चीए चिर्ड p 25 को देखे लिए क्या बोला जा रहा है निमक में रिचा और बइखेस करने और उस रोक के लक्षनों के पीच की ओधी को क्या कहते gjith MICH أنrare क्या यहां पर then हो जाएगा तो 28 में बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दिखाने उद्भवन आउधी कहते हैं तो हम लोगों ने मोडल सेट फोर भी कंप्लीट कर लिया तो इसी तरह आप लोग इसे तरह क्लास के लास तक बढ़े रहेगा अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिए और अपने दोस्तों को शेर कर दिना है ताकि आपको फ्रेंड भी वीडियो का इस क्लास का बेनिफिट उठा पाए तो चलते हैं यहां जैसा कि देख पार होंगी कि क्रेक्ट हो जाएगा इनमें से सभी कथन क्या है बिल्कुल सही है चलता अपको देख लिए क्या बोला जाए फिर एटन सा बताए कौनसा ओप्षन यहां पर करेक्ट होगा अप मिश्ण के उधारन है तो थिरी का रेटन से ओप्षन मेर्ड डी हो जागा इनमें से सभी यह स न्मेंसे सबजियां क्या परदान नहीं करती है तो ओप्षन नमर B यंण ऊटजाए परदान नहीं करती है बिल्कूल करेक्ट हो जाएगा तो आपको जिख लिए क्या बोला जाए कौन शरीर की आधार शीला कहलाता है तो प्रोटीन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा तो गिरह विज्ञान का परमुख उद्देश है यहां पर यहां पर यहां से वस्त्रू को बचाने के लिए परियोग की जाते हैं किसी चीज का परियोग की आते हैं तो आप्शन नमर्डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इन मैं से सभी का परियोग कीया जाता है जातु का नल साफ करने हिति परियोग आता है कौन चीज परियोग आता है यानि धातू करनल साफ करने के लिए तो अप्शन नमर्ट डी यानि क्या हो जाएगा निम्बू वो सिर्का राइटनसर हो जाएगा चलिए अब क्वेश्चन में को देख लिए क्या बोला जारा है किस रोग में जोवर के साथ साथ नहीं बुखार के साथ साथ जीब सूकती है और उस पर सफेद पदार्थ जमने लगते हैं कौन से रोग में सी बिलकुल क्रेक्ट हो जाएगा जिए क्या बोला जा रहा है जन्म के समय बच्चे की आउसत लंबाई होती है जिहां इस क्वेश्चन का आंसर में पनी पहले किलास में यहां पे किसान विकास पत्र हम कहां से खरीतते हैं किसान विकास पत्र हम कहां से खरीतते हैं तो ऑप्शन नमर्ट सी बिलकुल क्रेक्ट हो जागा जिखने मास मचली और अंडा किस विटामिन के अभाव में होती है मैंने आपको बता दिया था बेरी-बेरी के बारे में यहां पर आप्शन नमर्ट बिलकुल याद्र हो जाएगा जिखने विटामिन बी की गमिर से बेरी-बेरी रोग होता है चले तब क्वेश्चन में देख लेंगे क्या बोला जाए कौन सा करेक्ट होगा और सीवित खरीदारी की जा सकती है जिहां किसे की जा सकती है जिए बिलकुल करेक्ट हो जाएगा जिखने बूख चले आप क्वेश्चन में से कौन पौधे का खाने योग भाग है यहां पर लाल बिलकुल करेक्ट हो जाएगा तो चले आप कौन सा प्राकिरतिक तंतु नहीं है यहां पर लाइटर से और डी बिलकुल करेक्ट हो जाएगा जिखने इन मैंसे कोई नहीं जिखने प्राकिरतिक तंतु है इसलिए राइटर से अप्चिन में डी हो जाएगा चले तब देखलेंगे नेक्स क्वेश्चन में 22 क्या बोला क्या बोला जा रहा है विकास आत्मक मनु एज्ञान लावदायक है जी हां इसके लिए लावदायक है यहां पर देखलेंगे नेक्स क्वेश्चन में 26 क्या बोला है 26 में राइटर से बताइए आईसीडियस कार्य करती है जी हां तो किसके लिए करती है आईसीडियस यहां पर अफ्शन नमर्ड डी बिल्कुल क्रेक्ट हो जागा जी हां ने बच्चों एवंग महिलाओं दोनु के लिए करती है चले अब क्वेश्चन में 27 को देखलेंगे क्या बोला जा रहा है मानकी क सब्सक्राइब कर लेना और मैंने डिस्क्रिप्स में टेलेग्राम कर लिंक डाल दिया आपको लिंक को क्लिक करके जो जाना और मैंने लाइब कमेंट में पिन कर दिया क्लास में जौन हो सकते हैं और अगर अच्छी लगी हो तो आपको लाइक कर देना है और जो बी इस चैनल को सबस्क्राइब करें और आपको सारे क्लास में जरूर जरूर है क्योंकि आपका जो भी सब्जेक्ट है वह सारे सब्जेक्ट का आपका जो क्वेस्टन बाएंगा टेन यर्स का वह मैं सुरू कर चुका हूं आपका एक्जाम से पहले-पहले मैं सारा कंप्लीट करा दूंगा इसलिए आपको बोलना हो कि चैनल को सब्सक्राब करने हैं और बेल आइकोल को प्रेस्ट करने हैं ताकि जितने पर क्लास होतों की सबका बेडिवीट आप उठा पाएंगे चले तो यहां तक बने रहने के लिए आप सोगा धन्यवाद तो आज की क्लास में इतना ही फिर मिलेंगे हम ल नेक्स क्लास